ठीक है, मैं आ रही हूं सर आपके पास। आशुतोष जी, आपकी वेबसाइट का क्या नाम है?
Satya Hindi dot com, Hindi dot com.
Satya Satya Hindi dot com. चलिए आज उम्मीद ये करेंगे कि इस एक घंटे, ठीक है, मैं उसको ठीक करा रही हूँ।
बीच में कुछ आवाज आ रही थी, मैं माफी चाहता हूं, बीच में कोई आवाज आ गई थी।
सत्य हिंदी डॉट कॉम पर सत्य ही दिखाया जाए और एक विश्लेषक के रूप में आप भी उसी सत्य की बात यहां पर करें। सवाल यह है दो, एक तो हिंदुत्व, हिंदुत्व के जो एक तरह से हार्टलैंड इस पूरे बेल्ट को कहा जाता है, यहां पर बीजेपी का की पकड़ कमजोर होना क्या संकेत देगा? दूसरी तरफ अगर ग्रामीण इलाकों में कांग्रेस वापसी कर रही है, ये क्या संकेत देगा 19 के लिए, आने वाले वक्त के लिए?
देखिए, दो चीजें बहुत स्पष्ट है। पहली बात तो आज जो तीनों लोग पैनल पे हैं वो कहीं ना कहीं पेशे से पत्रकार ही रहे हैं।
हाँ, पोल्स, फॉर्मर पोलस्टर
जी, जीवीएल, जीवीएल नरसिम्हा राव भी फॉर्मर पोलस्टर, मैं उनको जर्नलिस्ट ही मानता हूँ, मीम अफजल साहब भी।
जी।
दो चीजें बहुत स्पष्ट है। पहली बात ये स्पष्ट है कि गुजरात चुनाव के पहले तक जो भी लड़ाई कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के बीच में होती रही वो एक तरफा लड़ाई थी। भारतीय जनता पार्टी रौंदती हुई निकल जाती थी और कांग्रेस लड़ाई में कहीं नहीं होती थी। गुजरात के बाद से अब ऐसी स्थिति पैदा हो गई है कि हारे जीते कोई भी, लेकिन दोनों बराबरी की लड़ाई लड़ रहे हैं और दोनों कम से कम एक दूसरे को नाकों चने चने चबवा रहे हैं, चाहे वो आ, मुद्दों का सवाल हो, चाहे वो प्रदर्शन का सवाल हो, चाहे गाली गलौज का सवाल हो, दोनों में दोनों की लड़ाई बराबर। तो इस लिहाज से ये जो चार राज्यों पांच राज्यों के चुनाव है, इसके नतीजे बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। एक, पहली बात यह साबित करेगी कि कांग्रेस पार्टी अब उतनी कमजोर नहीं रही जितनी कमजोर थी। दो, राहुल गांधी जिनको माना जाता था मोदी के सामने उनका कोई मुकाबला नहीं है, वो मिथ टूटेगा। तीन, नॉर्थ इंडिया के अंदर जो भारतीय जनता पार्टी और मोदी का सबसे कड़ा, सबसे बड़ा मजबूत गढ़ था, अगर उसमें सेंध लगती है तो ये एक बड़े संकट का विषय होगा। चार, हिंदुत्व का मुद्दा जिसको गरमाने की कोशिश पिछले तीन महीने से संघ परिवार की तरफ से लगातार राम मंदिर के बहाने हो रहा है, उसका भी मिथ टूटेगा कि उसके बहाने आप वोटों की नैया पार नहीं की जा सकती। और आखिरी कि अगर आप सरकार में हैं, अगर आपने डिलीवर नहीं किया है तो भले ही आप बहुत बड़े नेता हो, पंद्रह साल आपका शासन हो, लोग आपको वोट नहीं देंगे। जैसे लालू यादव को बिहार के अंदर फेंक दिया, जैसे दिल्ली में शीला दीक्षित को हटा दिया।
क्या आप लालू और शिवराज सिंह चौहान की तुलना कर रहे हैं?
नहीं, मैं बिल्कुल नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूं पंद्रह साल लालू यादव थे, पंद्रह साल शीला,
क्योंकि मुझे याद है आप ही बैठ के सर उस दिन बता रहे थे कि शिवराज सिंह चौहान ने क्या क्या एग्रीकल्चर के सेक्टर में काम किया है।
बिल मैं मैं दूसरी बात कह रहा था, मैं कह रहा था तरुण गोगोई पंद्रह साल तक असम में सरकार में थे, शीला दीक्षित दिल्ली में पंद्रह साल सरकार में थी, महाराष्ट्र के अंदर कांग्रेस पार्टी पंद्रह साल सरकार के अंदर थी।
क्या? हम्म,
पंद्रह साल है, इससे फर्क नहीं पड़ता। आपने लास्ट ईयर में कितना डिलीवर किया है यह इंपॉर्टेंट। अगर इन लोगों ने डिलीवर किया है, मुझे लगता है शिवराज सिंह चौहान ने डिलीवर किया है, लेकिन फिर भी वहां किसानी की समस्या बहुत बड़ी है, इसलिए संकट में है।
बहुत भयंकर थी और किसानी की समस्या शायद सबसे भारी पड़ी है। लोगों का गुस्सा मैंने देखा है वहां पर, जीवीएल नरसिम्हा राव साहब, क्योंकि मध्य प्रदेश में कई इलाकों में मैं गई, विदिशा जैसी जगह पर गुस्सा नहीं, मतलब लोग इतने आक्रोश में थे कि बस वो इंतजार कर रहे थे कि कोई उनको बीजेपी का दिख जाए, इतने गुस्से में थे। चाहे वो सुषमा स्वराज वहां की सांसद से गुस्सा हो या फिर आपके विधायकों से, तो जबरदस्त गुस्सा है अक्रॉस मध्य प्रदेश।
आ, क्या आपको ये समझ में आ रहा है एज अ पोलस्टर? थोड़ा पार्टी लाइन से अगर ऊपर हटकर आप बात करें, जिन पांच बिंदुओं पर ये इन्होंने किया है, कांग्रेस की वापसी के संकेत गुजरात के बाद, राहुल गांधी का एक फोर्स के रूप में स्थापित होना, जो गढ़ था वहां पर आपका कमजोर पड़ना, हिंदुत्व हार्टलैंड में आपका और जो एजेंडा लगातार बनाया जा रहा है उस पर कमजोर पड़ना, और डिलीवर जो नहीं करेगा उसको लोग बाहर कर देंगे।
नहीं नहीं आ, आ,
पांचों पर।
नहीं अंजना जी, मैं भी विश्लेषक के रूप में ही मैं जवाब दूंगा, आ, केवल प्रवक्ता के नाते नहीं।
हम्म
जब आप मध्य प्रदेश में शोज कर रही थी, आप पार्टी के, आप अपनी चैनल पर बहस कर रही थी, मैं भी उस समय उसी इलाके में था। मैं भोपाल में कई दिन था, विदिशा गया था, कई जिलों में आ, आ, मैं मैं खुद प्रवास किया। और इसी देखिए, स्थानीय फैक्टर्स जरूर कई जगह है, जैसा मैंने विदिशा में पाया है।
हम्म
मैं कोई नाम लेकर के चर्चा नहीं करना चाहता हूं, लेकिन उम्मीदवारों को लेकर आप आप शायद समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं, तो और विधायकों को लेकर कई जगह मैंने भी ऐसी बात सुनी है।
बिल्कुल। बहुत गुस्सा था।
पर लेकिन सरकार के खिलाफ, मुख्यमंत्री जी के खिलाफ एक पॉजिटिव इफेक्ट है लोगों में। कहीं कांग्रेस खुद मुख्यमंत्री जी के खिलाफ, शिवराज की शिवराज के खिलाफ कांग्रेस ने कोई आरोप नहीं लगाए। ये बहुत ही अजीब बात है, क्योंकि आप पंद्रह साल के सरकार को के प्रति विकल्प के रूप में आप लड़ रहे हैं, चुनाव लड़ रहे हैं, बट लेकिन मुख्यमंत्री पर कोई आरोप तक नहीं लगा पा रहे, राज्य सरकार पर कोई आरोप तक नहीं लगा पा रहे।
हम्म
केवल यह था पंद्रह साल हुआ नाकाम, बस एक जेनरिक एक स्लोगन था, कुछ आरोप तक नहीं लगा रहे थे क्योंकि उनको डर था कहीं शिवराज पर हम अटैक करेंगे, शिवराज जी पर अटैक करेंगे तो हमारे लिए ये नुकसान साबित होगा। तो जब जब विपक्ष इस प्रकार की आत्मरक्षण के भाव में है तो आप समझ सकते हैं।
क्या ये सच था मीम अफजल साहब? ठीक है, ठीक है, आइए मैं हम्म हम्म हाँ मीम अफजल साहब, क्या ये सच था शिवराज पर डायरेक्ट, हाँ शिवराज की लोकप्रियता के लिए?
सिर्फ एक ही बात काफ़ी है इनका जवाब देने के लिए, एक ही जवाब काफ़ी है इनका जवाब देने के लिए, एक ही जवाब काफ़ी है इनको देने के लिए, और वो है व्यापम घोटाला।
हाँ
और व्यापम घोटाला का जब नाम लेते हैं तो शिवराज जी कहीं नहीं बचते हैं, सीधा उन्हीं पर हमने ये इल्ज़ाम लगाया और पब्लिकली लगाया। उनका ये कहना गलत है कि उनको हमने डायरेक्ट कोई इल्ज़ाम नहीं लगाया। दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि मुझे खुशी हुई कि नरसिम्हा राव जी आज एक विश्लेषण के रूप में अपनी बात कर रहे हैं।
हाँ
काश के सभी लोग ये तय कर लें तो कम से कम ये गालम गलौज जो हो रही है आजकल टेलीविज़न चैनल्स की वजह से, टेलीविज़न चैनल्स के ऊपर, शायद उसमें कमी आ जाए और हम जैसे लोग दोबारा नज़र आने लगे।
बिल्कुल। हम्म
क्योंकि उन उन उस तरह की बहस में तो हम लोग मेरा मेरा ख्याल है अब जाने के लायक नहीं रहे, हमारे अंदर बहुत कमी है ये।
I really
तो मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि एक बात मैं कहना चाहता हूँ, बहुत ख़ास तीन स्टेट्स के चुनाव के बारे में कहना चाहता हूँ, वो ये है कि भारतीय जनता पार्टी ने हथियार पहले ही डाल दिए थे और उसका सबसे बड़ा उदाहरण ये है कि जब हम छत्तीसगढ़ गए तो मैं देखकर हैरान रह गया कि बड़े-बड़े पोस्टर्स, बड़े-बड़े बैनर्स, बड़े-बड़े होर्डिंग्स और पब्लिसिटी मटेरियल जो अखबारात में छप रहा था, उसके अंदर मोदी जी की खुद तस्वीर जो थी <clears throat> वो तकरीबन गायब थी।
हम्म। हम्म। हाँ।
सिर्फ पाँच परसेंट तकरीर जो उनकी तस्वीर थी उस पाँच परसेंट थी और उससे पचानवे परसेंट ज़्यादा बड़ी तस्वीरें लोकल लीडरों की थी।
हम्म।
तो इससे साफ जाहिर हुआ कि प्रधानमंत्री को इस पूरे कैंपेन से बचा कर रखना इस बात की दलील है कि भारतीय जनता पार्टी की इन स्टेट्स के अंदर हालत अच्छी नहीं है।
हाँ। हम्म।
और आपने तो ज़मीन पर रिपोर्टिंग की है, हमने आपकी रिपोर्टिंग देखी है।